नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों आज के इस video में बात करेंगे ethophylline and theophylline tablet के बारे में। ये जो टैबलेट है, अगर किसी पेशेंट को सांस से संबंधित किसी प्रकार की दिक्कत है तो वहां पर उपयोग की जाती है। अगर हम बात करें तो मेडिकल स्टोर पे ये टैबलेट अपने कुछ पॉपुलर ब्रांड्स नेम से मिलती है, जैसे कि deriphyllin tablet काफी ज्यादा पॉपुलर है। इसके अलावा भी आपको कई सारे ब्रांड नेम मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगे। दोस्तों बात करें कि ये जो ethophylline और theophylline है, ये आखिरकार किस क्लास की दवाइयां हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये दोनों की दोनों दवाइयां ब्रोंकोडायलेटर क्लास की दवाइयां हैं, ethophylline और theophylline. अगर दोस्तों बात करें तो ये बेसिकली क्या करती हैं, आपकी जो एयरवेज की मसल्स हैं उनको रिलैक्स कर देती हैं और वाइडन कर देती हैं, फैला देती हैं, जिससे क्या होता है आपको सांस लेने में आसानी होने लगती है। तो ये कुछ ऐसे दवा काम करती है। इस video में हम आगे जानेंगे कि इसको किन-किन समस्याओं में लिया जाता है, कैसे और कितना डोज आप ले सकते हैं, इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं, कब इस दवा को नहीं लेना चाहिए। तो पूरी जानकारी पाने के लिए video को अंत तक ध्यानपूर्वक देखते रहें। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके उपयोग के बारे में। तो दोस्तों अगर कोई भी मरीज है, स्त्री हो चाहे पुरुष हो, उसको सांस से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या है तो अक्सर डॉक्टर इस दवा को जो है मरीज को देते हैं। कुछ कंडीशंस की बात करें तो पहली जो कंडीशन है वो है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, जिसको शॉर्ट फॉर्म में सीओपीडी भी बोला जाता है। दोस्तों सीओपीडी में क्या होता है, आपके चेस्ट में टाइटनेस महसूस होना, साथ ही साथ सांस लेने में कठिनाई होना, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ की समस्या होना। इसके अलावा दोस्तों जो है जब आप सांस लेंगे तो घरघराहट की आवाज आ सकती है और खांसी बहुत ज्यादा आ सकती है अगर आपको सीओपीडी की समस्या है तो वहां पर यह जब टैबलेट दी जाती है तो ये क्या कर देती है दोस्तों, आपका जो एयरवे है आपके लंग्स में उसको जो है ओपन करने का काम करती है, मसल्स को वहां पे रिलैक्स कर देती है, जिससे क्या होता है आपको सांस लेने में जो है आसानी होने लगती है। अगली जो समस्या है दोस्तों वो है अस्थमा, जिसको दमा भी बोला जाता है। अस्थमा में बेसिकली होता क्या है दोस्तों, आपकी सांस की नलियों में जलन होती है, सिकुड़न आ जाती है, वहां पर सूजन आ जाती है और उनमें ज्यादा मलगम बनने लगता है, जिससे क्या होता है सांस लेने में आपको कठिनाई होने लगती है। वहां पर भी जो है इसका उपयोग किया जाता है। ये टैबलेट काफी ज्यादा फायदेमंद है। तो यही दोस्तों इस दवा के उपयोग हैं जो कि आपने जाना। हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से किसी दूसरी कंडीशन में भी इस दवा को दें।
बात कर लेते हैं इस दवा को कैसे लेना रहता है, इसका डोज जो है पेशेंट को कितना दिया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो दवा है इसको आप खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद उपयोग कर सकते हैं। बात करें तो इस दवा को दिन में दो से लगाकर तीन बार पेशेंट की उम्र, एज, कंडीशन के अकॉर्डिंग डॉक्टर देते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो साइड इफेक्ट में आपको मतली उल्टी की समस्या हो सकती है ये दवा लेने के बाद, आपके सर में दर्द महसूस हो सकता है, आपको शरीर में थकान महसूस हो सकती है। ये इसके कुछ मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट हैं। कोई भी साइड इफेक्ट आपको दिखाई दे तो इस दवा को फर्दर उपयोग नहीं करना है, साथ ही साथ आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना है। बात करें कब इस दवा को नहीं लेना है, तो दोस्तों अगर आपको इस दवा से एलर्जी है, अगर आप बहुत ज्यादा अल्कोहल का सेवन करते हैं, अगर आपको लीवर से संबंधित कोई गंभीर बीमारी है तो वहां पर अपने आप से ये दवा ना लें, हमेशा डॉक्टर की सलाह से इस दवा को लें। तो दोस्तों यही था आज का video etophylline and theophylline tablet के बारे में। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आप देख रहे थे simple pharmacy study DRX Dharmendra के साथ। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।